दोस्तो बिग बॉस वराठी सीजन पाच अपने अंतिम चरन पर है जी हाँ ऐसे में सभी लोग यह देखना चाहते है कि अब घर में क्या कुछ नया होने वाला है ऐसे में आपको बता दे कि घर में री यूनियन होने वाला है जी हाँ जैसे कि प्रोमो में देखा जा सकता है कि री यूनियन हुआ है घर के जो पूर्व कंटेस्टेंट है जो घर से बेघर हो गए है वो अब घर में आने वाले है और सभी कंटेस्टेंट से जो फाइनलिस्ट है उनसे मिलते नजरा रहे है ऐसे में दोड़ते भागते अरबास पटल को घर में एंट्री लेते हुए देखा जा रहा है जी हाँ अरबास भी घर में आये है और उन्होंने निक्की को भागते हुए आये और वे निक्की को अपने गोदी में उठा कर घर के अंदर ले गए और उसके बाद दोनों एक दुसरे से बात करते हुए नजर आएंगे एक तरफ जहां पूराने कंटेस्टेंट से मिल रहे है वही अरबास और निक्की एक बार फिर से घर में मिलते हुए नजर आ रहे है अरबास आट वे वीक पर ही घर से बेघर हो गए थे और जब वे घर से बेघर हो रहे थे तब निक्की खूब रोने लगी थी और काफी एमोशनल हो गई थी लेकिन उसके बाद निक्की की मम्मी जब घर पर आई तब उन्होंने अरबास को लेकर कुछ ऐसी बाते कह दी थी that जिसके बाद से निक्की अरबास से नफ्रत करने लगी थी लेकिन अब अर्बास पटेल घर में एक बार फिर आये हैं और उन्होंने अपनी सफाई देते हुए निक्की से बात की है और सारी जो उनकी बाते हैं वो निक्की के सामने रखी अब यह देखना काफी दिल्चस्प होगा कि अर्बास पटेल और निकी तामबोली के बीच के जो रिष्टे थे क्या हुआ पहली की तरह फिर से साफ हो जाएंगे या एक बार फिर से दोनों में दूरिया बनी रहेगी साथ ही आपको बता दे कि रवीवार 6 अक्टोबर को शो का ग्रेंट फिनाले होगा और बिग बॉस मराठी सीजन 5 का विनर हमारे सामने होगा